C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-3 की पर्यावरण अध्ययन की ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारा अद्भुत संसार। पृष्ठ संख्या बासठ। अध्याय पाँच। पेड़ पौधे और पशु पक्षी हैं साथ। अध्याय चार में हमने बहुत से पेड़ पौधों के बारे में जाना। क्या आपने कभी इस बात पर ध्यान दिया कि जहां-जहां पेड़ पौधे हैं वहां पशु पक्षी भी होते हैं? आप ध्यान देंगे तो आप जानेंगे कि कुछ पशु पक्षी पेड़ों पर रहते हैं, कुछ उनके आसपास रहते हैं और कुछ तो इनके नीचे भी रहते हैं। इस पृष्ठ के निचले भाग में एक जंगल का दृश्य है जिसमें एक नदी है, कुछ पेड़ पौधे हैं और अनेक जीव जंतु विचर रहे हैं। पृष्ठ संख्या तिरसठ। यहाँ कुछ चित्र दिए गए हैं जिनमें आप देखेंगे पशु पक्षी और पेड़ पौधे साथ दिख रहे हैं। आप इन चित्रों में किन किन पशु पक्षियों को पहचान पा रहे हैं? आपने इनमें से किन्हें पहले देखा है? इनमें से कौन से जीव धरती के नीचे रहते हैं? पहला चित्र है घास चरता हुआ हाथियों का झुंड। दूसरा है पत्ते पर आराम करता पतंगा। तीसरा है पत्ती खाती हुई इल्ली। चौथा है सूखी पत्तियों और मिट्टी में रेंगता केंचुआ। पांचवा है पेड़ पर गाना गाती हुई दर्जन चिड़िया। छठा है पेड़ के तने पर बैठा कठफोड़वा। सातवां है पत्तियों से घर बनाती हुई चींटियां। आठवां चित्र पत्ती पर रंगीन कीड़ा। नौवां है पत्ते पर आराम करता हुआ मेंढक। दसवां चित्र पत्ती पर मंडराती हुई तितली। ग्यारहवां है पेड़ के तनों के कोटरों में छिपती व आराम करती गिलहरी। और बारहवां चित्र है पेड़ के कोटर को घोंसला बनाकर रहती बसंत गौरी चिड़िया। पृष्ठ संख्या चौसठ। चर्चा कीजिए। यदि आपने पृष्ठ तिरसठ पर दिए गए पशु पक्षियों को पहले जाना है तो बताइए कि आपने कहाँ और कैसे उन्हें जाना। अपनी उंगलियों, हाथों और बाजुओं का उपयोग करके बताइए कि ये पशु पक्षी कितने बड़े या छोटे हैं। पता लगाइए ये सभी पशु पक्षी पेड़ पौधों के आसपास ही क्यों रहना चाहते हैं। मिट्टी में जीवन। किसी भी पेड़ पौधे के आसपास की मिट्टी पर खड़े हों। यदि संभव हो तो जूते या चप्पल उतार कर खड़े हो सकते हैं। आपके पैरों के नीचे मिट्टी का रंग कैसा है?
यहाँ पर आठ प्रकार की मिट्टी के चित्र हैं। गतिविधि एक, अपने हाथों से अपने मित्र पेड़ के पास की थोड़ी सी मिट्टी उठाइए और बताइए, मिट्टी रंग में कैसी दिखती है और कैसी महसूस होती है? क्या ये सूखी, गीली, खुरदरी, चिकनी, कठोर या दानेदार है? क्या आपने मिट्टी में पत्तियों या कीड़ों को देखा? अब मिट्टी को सूंघिए कुछ दूर से और इसकी गंध को याद रखिए। मेरी मिट्टी छूने में कैसी लगी? खुरदरी, चिकनी, कठोर या दानेदार? मेरी मिट्टी में क्या था? कुछ भी नहीं। पत्तियाँ, छोटे-छोटे पत्थर या कीट। सही उत्तर पर निशान लगाएँ। पृष्ठ संख्या पैंसठ। इस गतिविधि को बारिश होने के एक दिन बाद दोहराइए। ध्यान रहे कि आप मिट्टी उसी स्थान से लें जहाँ से पहले ली थी। क्या आपको मिट्टी के दिखने, छूने और गंध में कुछ अंतर समझ आया? अब थोड़ी सी मिट्टी पेड़ पौधों से दूर किसी स्थान से लीजिए। क्या ये मिट्टी आपकी पहले ली हुई मिट्टी से कुछ अलग है? किस प्रकार से? यहाँ पर इस पृष्ठ के ऊपरी हिस्से में दाईं तरफ़ एक चित्र है जिसमें एक लड़की ने अपने हाथ में मिट्टी उठा रखी है। अब ध्यानपूर्वक मिट्टी का परीक्षण कीजिए। किन छोटी-छोटी बातों पर आपका ध्यान गया? मिट्टी पृथ्वी की सतह की सबसे ऊपरी परत है। ये उन चट्टानों से बनी है जो बहुत धीरे-धीरे छोटे-छोटे टुकड़ों में टूटती रहती हैं। इनमें पेड़-पौधों की सूखी पत्तियाँ, जड़ें, तने तथा मृत जानवर, कीट आदि भी होते हैं। यहाँ पर एक चित्र है जिसमें मिट्टी में रहने वाले जीव-जंतु हैं। मिट्टी अपने भीतर रहने वाले बहुत से जीव-जंतुओं के साथ जीती जागती है। इनमें से कुछ को आप आँखों से देख सकते हैं और कुछ इतने छोटे होते हैं कि आप उन्हें देख नहीं सकते। मिट्टी की ऊपरी परत और घास एवं पत्तियों में आपको कई तरह के कीट घूमते हुए दिख सकते हैं, जैसे चींटियाँ, दीमक, छोटे कॉकरोच और टिड्डे आदि। पृष्ठ छियासठ। वर्षा के समय जब मिट्टी गीली होती है, तब आपको और भी बहुत से कीट मिलेंगे, जैसे केंचुए और कनखजूरे। इस समय आपको मिट्टी में घास भी अधिक दिखेगी और तरह-तरह के पौधे भी उगे हुए दिखाई देंगे। चर्चा कीजिए। वर्षा के दिनों में आपको अपने आसपास के परिवेश में पहले से कहीं अधिक पेड़-पौधे, पशु-पक्षी और कीट आदि दिखाई दे सकते हैं। ये नए पौधे, पशु-पक्षी, कीट आदि आखिर कहाँ से आए? ये वर्षा से पहले कहाँ छिपे थे?
गतिविधि दो, पेड़ मित्र के पास खड़े होकर अपने आसपास देखिए। आप तरह-तरह के कितने जीवों को देख पाए, इनके बारे में बताइए और यहाँ दी गई तालिका को भरिए। आवश्यकता पड़ने पर आप दिए गए चित्रों का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के तीन भाग हैं। पहले में लिखा है, मैंने देखा, विवरण। दूसरे में वो किस पर था और तीसरे में लिखा है वो क्या कर रहा था। अब तालिका को समझते हैं। मैंने देखा, विवरण। एक, कूदने वाला एक छोटा कीट, वो किस पर था? घास। वो क्या कर रहा था? आसपास कूद रहा था। मैंने देखा विवरण दो। एक पतला सा पौधा जो घुमावदार है, वो किस पर था? किसी दूसरे पौधे के पास। वो क्या कर रहा था? कुछ नहीं। मैंने देखा विवरण तीन। एक काली चिड़िया, वो किस पर था? रिक्त स्थान। वो क्या कर रहा था? रिक्त स्थान। इसी तरह से आप अगली दो पंक्तियों को स्वयं भरें। यहाँ पर कुछ चित्र हैं। पहला चित्र है सड़े फल पर लाल कीड़े का। दूसरा चित्र है उड़ने वाले नीले कीट का। तीसरा चित्र है पत्तों पर चींटियों का। चौथा चित्र है लेंटाना फूल पर रंग बिरंगी तितली का। और पांचवां चित्र है चट्टान पर छिपकली का। शिक्षक संकेत, कुछ कीट मिट्टी से ऊपर आने के लिए बरसात की प्रतीक्षा करते हैं। लंबे समय से मिट्टी में पेड़ पौधों के बीज बरसात आने या पानी देने पर अंकुरित हो जाते हैं। बच्चों के साथ इस पर बातचीत करें। पृष्ठ संख्या सड़सठ। क्या आप जानते हैं पशु पक्षी और कीट अपने भोजन, आवास और आराम के लिए पेड़ पौधों के अलग-अलग भागों को उपयोग में लाते हैं। यहाँ पर छह चित्र हैं। पहले चित्र के नीचे लिखा है, ऊंट और बकरियां पौधों के पत्ते खाते हैं। दूसरे के नीचे लिखा है, उल्लू और कुछ अन्य पक्षी अपने बच्चों के पालन पोषण के लिए पेड़ों के कोटर का उपयोग करते हैं। तीसरे के नीचे लिखा है, गिलहरियां और कौवे पेड़ पौधों के तिनकों से अपना घर बनाते हैं और इनमें अपने बच्चों का पालन पोषण करते हैं। चौथे के नीचे लिखा है, बंदर पेड़ पौधों के फलों को खाना पसंद करते हैं। पांचवें के नीचे लिखा है, सनबर्ड और तितलियां फूलों का रस चूसती हैं। और छठे के नीचे लिखा है, दर्जन चिड़ियां पेड़ों के पत्तों को सिलकर अपना घोंसला बनाती हैं।
पृष्ठ संख्या अड़सठ। इस पृष्ठ के ऊपरी हिस्से में दो चित्र हैं। पहले के नीचे लिखा है, चमगादड़ और तेंदुए पेड़ों की शाखाओं पर आराम करते हैं और अपना आवास बनाते हैं। दूसरे के नीचे लिखा है, इल्ली भोजन के लिए पेड़ पौधों की पत्तियाँ चबाती है। आपने इनमें से कितने जीव जंतुओं को जाना है? इन्हें जानने की कोशिश कीजिए। गतिविधि तीन, पक्षियों की बोली। अपनी आँखें बंद करके पक्षियों की बोली सुनने की कोशिश कीजिए। क्या आपको किसी पक्षी की बोली सुनाई दी? क्या आप जान सकते हैं कि कौन से पक्षी ये बोलियाँ निकाल रहे हैं? चित्र में बताए अनुसार पक्षियों की आवाज़ की दिशा में अपना मुख करके ध्यान से उनकी बोली सुनने की कोशिश कीजिए। क्या आप इन बोलियों को और अधिक स्पष्टता से सुन सकते हो? यहाँ पर एक चित्र है। इसमें एक बच्चा चिड़ियों की बोली को सुनने की कोशिश कर रहा है। पृष्ठ संख्या उनहत्तर। पक्षियों की जिन बोलियों को आपने सुना था, उन्हें एक बार फिर याद करने की कोशिश कीजिए। अलग-अलग पक्षियों द्वारा निकाली जाने वाली बोलियाँ स्वयं भी निकालने की कोशिश कीजिए। जिन पक्षियों की बोलियाँ आपने सुनी हैं, उन बोलियों और उस पक्षी का नाम यहाँ दी गई तालिका में लिखिए। यहाँ एक तालिका है। तालिका के दो भाग हैं। पहले भाग में लिखा है पक्षी का नाम और दूसरे में लिखा है बोली। पक्षी का नाम कबूतर, बोली गुटरगूं। अब आप इसी तरह से बाकी खानों को स्वयं भरें। यदि आपको किसी भी पक्षी की आवाज़ नहीं सुनाई पड़ रही है तो आपके अनुसार इसका क्या कारण हो सकता है? आपको पक्षियों की सबसे अधिक आवाज़ कब सुनाई देती है? सुबह-सुबह, दोपहर को, शाम को या रात को? इस पृष्ठ के निचले भाग में एक चित्र है जिसमें बहुत से पक्षी पेड़ों पर बैठे हैं और साथ में एक घर भी है। पृष्ठ सत्तर। आइए मंथन करें। क। चर्चा कीजिए। एक, आपने गतिविधि एक में मिट्टी के जिन दो तरह के नमूनों को इकट्ठा किया था, उनका रंग और बनावट कैसी थी? आपने उन नमूनों को किस महीने में लिया था? क्या उनकी गंध अलग तरह की थी? क्या उनकी गंध के बारे में आप कुछ बता सकते हैं?
तो जिस पौधे का आप अवलोकन कर रहे हैं, उस पर किस महीने में पत्तियाँ आईं? तीन, पौधों के आसपास आपने कौन से पशु पक्षी और कीट देखे? चार, याद करके बताइए कि पशु पक्षी और कीट किस तरह के पौधों पर निर्भर हैं। इनमें से आपको कौन सा सबसे अच्छा लगा? पाँच, मिट्टी किस किस चीज़ से मिलकर बनी होती है? ख, लिखिए। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के तीन भाग हैं। पहले भाग में सबसे ऊपर लिखा है, उन दो पशु पक्षियों के नाम लिखिए जो आपने पेड़ पौधों के पास या उनके ऊपर देखे हैं। इसके नीचे लिखा है, इन पशु पक्षियों और कीटों की आकृति, आकार और रंग के बारे में लिखिए। उसके नीचे लिखा है, अनुमान लगाइए कि ये पशु पक्षी और कीट इन पेड़ पौधों के पास क्यों थे। और चौथी पंक्ति में सबसे नीचे लिखा है, आपने इन पशु पक्षियों और कीटों की कौन-कौन सी अन्य रोचक बातों को देखा। अब आप इन चारों पंक्तियों के सामने के खानों को स्वयं भरें। पृष्ठ संख्या इकहत्तर। ग, चित्र बनाइए। याद है आपने अपने पौधे मित्र के बारे में लिखा था? अब उसका चित्र बनाने की कोशिश कीजिए। अपने चित्र में अलग-अलग रंग के बिंदुओं से उन स्थानों को दर्शाइए जहाँ आपने पशु पक्षियों और कीटों को देखा था। यहाँ पर एक रिक्त स्थान है। अब आपने इस स्थान में अलग-अलग रंग के बिंदुओं से उन स्थानों को स्वयं दर्शाना है। घ, सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। एक दिन सुमा ने तगर के एक पौधे पर इल्ली को देखा। उसे यह बड़ा रोचक लगा। उसने करीब दस मिनट तक उसे ध्यान से देखा। इल्ली लगातार कोमल पत्तियाँ खा रही थी। सुमा की माँ उसके पास आई। उन्होंने सुमा से कहा कि वो इल्ली को प्रतिदिन ध्यान से देखे। सुमा और भी उत्सुक हुई। किसी बड़े व्यक्ति की सहायता से यहाँ दिए गए बदलावों को सही क्रम में लगाइए। एक, अब ये एक तितली बन गई है। दो, इल्ली ने एक कोकून बना लिया है। तीन, ये धीरे धीरे उड़ गई। चार, एक दिन उसने खाना बंद कर दिया। और पाँच, ये कोकून से बाहर आ गई। अब आपको इन्हें सही क्रम में लगाना है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा तीन की पर्यावरण अध्ययन की ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारा अद्भुत संसार। वाचन स्वर प्रवीण शर्मा, ध्वनियांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग
सौम्या मलिक।
निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.